विराग आटोमेशन आज हम बात करने वाले हैं कि हम कैसे ABB ACS800 M controller का कैसे हम battery को replace करेंगे इसमें कितने batteries हम use कर सकते हैं कौन सी battery use होगी कि specifications क्या रहेंगी और वो हमारे जो controller है उसमें आप कहा located रहती है हम कैसे open करेंगे मैं आपको open करके भी दिखाऊँगा यापर controller को battery निकाल के भी दिखाऊंगा अगें battery की polarity कैसी रहेगी positive कह रहेगा यह सभी हम जानने वाले हैं इस वीडियो में सबसे पहले में बता देता हूं कि हमारा ACS800 controller है जो ABB का उसमें दो batteries हम यूज करते हैं एक internal battery होती है जो कि मैं आज आपको बताने वाला हूं और एक external battery होती है जिसका एक अलग से port होता है वो हमारे controller के bottom में होता है उसमें राइटिंग में लिखा भी रहता है एक screw से हमारा tight होता है यह हमारा main screw रहता है उसके उपर यह हमारा ACS800 M का cover रहता है इसकी back side में हमारे battery रहती है चलिए मैं दिखाता हूं आपको हम सबसे पहले जो यह screw है हमारा इस screw को हम open कर लेंगे यह देखिए यह cover की बात कर रहा हूं मैं यह यहां पर इसमें एक open करने के बाद में यहां पर एक cover system होता है इसमें lock होते हैं जो lock open करने पड़ते हैं हमको screw से यह जैसे मैं screw करूँगा इसमें spring tension रहता है immediately यह कुछ देर के बाद में बहार आदा है अब दिखेंगे जैसे यह जो है screw type रहता है और इसमें spring tension रहती है यह मैंने इसको निकाल दिया है मैं आपको live दिखा रहा हूं पूरा यह तो यह जो है यह यह यहां से open हो जाए अब आप देख पा रहे हैं यहां पर एक battery है यह बिलो साइड में नीचे में 3.6 वोल्ट लीथियम बैटरी है यह मेरा बैटरी अब आपको स्पेसिफिकेशन भी दिखा रहा हूं यह बैटरी में जो है उपर पोस्टी रहता है इसमें बैक साइड में एक निशान भी बना हुआ है यहां पर आप आप देखेंगे यहां पर ये दिखिए यह यहां पर राइटिंग बिका पोस्टीव और यह हमारा है नीचे की तरफ में नेगटिव यह बिल्कुल polarity जो होती है, इसमें clear होती है, हमारा उपर positive रहता है, नीचे negative रहता है, इसका जो size है, इसके आप hardware, manual जो रहता है, उसमें की पुली specification भी आप easily available आपको हो जाएंगी, यह हमारे other cards होते हैं, same हम अपने battery को replace कर दिया है, हम इसका cover यहां से लगा देंगे, जो कि अपना lock system में, plastics के lock रहते हैं, और हम इसको screw से tight कर देंगे, और यह बहुत ही easy है, आज के लिए इतना ही, thank you for watching my videos, thank you so much.